मुक्तेश्वर सिंह को टिकट मिलता है तो बहुमत से जीत हासिल होगी। उत्तर प्रदेश बलिया जिले में बैरिया विधानसभा क्षेत्र से वरिष्ठ भाजपा नेता मुक्तेश्वर सिंह का टिकट के दावेदारी 2017 में पेश किए थे, किसी कारणवश कट गई थी, परंतु 2022 के विधानसभा चुनाव में मुक्तेश्वर सिंह को सूत्रों के अनुसार टिकट मिल सकता है। मीडिया ने जब उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि भाजपा के एक कार्यकर्ता हूं और मैं ईमानदारी से कार्य करता हूं। भाजपा जिसको भी टिकट देगी बैरिया विधानसभा से कमल का फूल खिलेगा और विकास कार्य होगा और हमको भी देगी तो हम भी बहुमत से ही जीत हासिल करेंगे।
का कार्य किया है। मैं योगी जी के निर्देशों पे चलते हुए अपने कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा, अपने विधानसभा में अच्छा से अच्छा कार्य करूंगा। अगर पार्टी नेतृत्व मुझे प्रत्याशी बनाता है और मैं विजयी होके विधानसभा। मैं मुक्तेश्वर सिंह तीन सौ तिरसठ विधानसभा बैरिया का एक भाजपा का कर्मठ कार्यकर्ता हूं।
जी, जैसे लखनऊ से ये सूचना प्राप्त हुई, जैसे लखनऊ कार्यालय पर, भाजपा कार्यालय पर, सॉरी भाजपा कार्यालय पर तो मीटिंग में आपकी चर्चा की गई, टिकट की दावादारी भी आप भी कर रहे हैं जोरों शोरों से बैरिया विधानसभा से।
आएंगे, पहले 25 सीट होगा तो अभी पंद्रह सीट पे सिमट जाएंगे।
जी जी, हमारे चैनल के माध्यम से अपनी क्षेत्र के जनता से और प्रदेश की जनता से क्या संदेश देंगे 2022 में?
मैं आपके चैनल के माध्यम से सर्वप्रथम नौ वर्ष की शुभकामनाएं क्षेत्रवासियों को, देशवासियों को दे रहा हूं और मैं 2022 में पुनः भाजपा की सरकार बनेगी ये बा ये संदेश भी अपने क्षेत्रवासियों को देना चाहता हूं कि आप मोदी जी और योगी जी के हाथ।